नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel let's fun tech में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने वीडियोस के सबटाइटल्स ऑटो जनरेट कैसे कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप लोग अपने वीडियोस में पहले सबटाइटल्स ऐड करने की कोशिश की होगी या फिर पहले अगर कभी सबटाइटल ऐड किया होगा तो मैनुअली टाइप करना होता था। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिसमें आपके वीडियोस के सारे सबटाइटल्स ऑटोमेटिकली दो मिनट में रेडी हो जाएंगे। तो ये कैसे होगा, इसे जानने के लिए आपको इस वीडियो के एंड तक बने रहना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना वेब ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ आपको टाइप करना है veed dot I O, ठीक है, और इसके बाद इंटर प्रेस करना है। इंटर प्रेस करने के बाद उसकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो यहाँ आपको लॉगिन या फिर साइन अप करने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। आप सिंपली यहाँ अपलोड वीडियो पे क्लिक कर सकते हैं और यहाँ से अप, अपने वीडियो को सिलेक्ट करके और ओपन पे क्लिक कर दीजिए। और इसके बाद थोड़ा सा वेट करना है। ये आपकी वीडियो के साइज़ पे डिपेंड करती है। तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ वीडियो अपलोड हो चुकी है। तो इसके बाद आपको यहाँ से सबटाइटल्स पे क्लिक करना है। इसके और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, मैं सिर्फ सबटाइटल्स के बारे में बताने वाला हूँ। तो आपको यहाँ सबटाइटल्स पे क्लिक करना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं auto subtitles, manual subtitles, upload subtitle file. तो यहाँ से आपको ऑटो सबटाइटल पे क्लिक करना है। तो यहाँ से आपको अपने वीडियो का लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। मेरे केस में वीडियो की लैंग्वेज हिंदी है तो मैं हिंदी सेलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। तो उसके बाद आप देख सकते हैं creating subtitles, this process might take several minutes depending on the length of your video. यानी कि ये प्रोसेस आपकी वीडियो के लेंथ पे डिपेंड करती है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं वीडियो की सबटाइटल्स यहाँ ऑटो जनरेट हो चुकी है। तो यहाँ से आप वीडियो को प्ले करके भी देख सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel let's fun tech में।
और यहाँ से आपको सिंपली अब डाउनलोड करना है। तो डाउनलोड करने के लिए आप ट्रांसलेट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ से डिफ़ॉल्ट, डिफ़ॉल्ट आपको डाउनलोड कर लेना है। इस पर डाउनलोड के आइकन पे क्लिक करेंगे तो आपका एस आर टी फाइल डाउनलोड हो जाएगा। तो इसके बाद आपको अपने YouTube चैनल के वीडियो वाले सेक्शन में जाना है और यहाँ से जिस वीडियो का आप सबटाइटल क्रिएट किए हैं उस वीडियो के डिटेल्स वाले आइकन पे क्लिक कर दीजिए। डिटेल्स में जाने के बाद यहाँ आप सबटाइटल्स पे क्लिक करिएगा। सबटाइटल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो का लैंग्वेज, जब वीडियो आप अपलोड करते हैं वहाँ पे वीडियो का लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन देता है। इसका क्या फ़ायदा होता है आपको आगे पता चल जाएगा। तो यहाँ से आप ऐड सबटाइटल्स पे क्लिक करेंगे और विथ टाइमिंग सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे ही क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आपका जो भी सबटाइटल्स वाला फाइल जो आप डाउनलोड किए थे यहाँ से आपको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिख जाएगा। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि ये सबटाइटल्स ऑटो जनरेटेड है और ऑटो जनरेटेड सबटाइटल्स में आपको थोड़ी बहुत एरर देखने को मिल सकती है, तो उसको आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से आप पब्लिश पे क्लिक कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आप लोगों को बताया था कि जब वीडियो आप अपलोड करते हैं वहाँ से आप वीडियो का लैंग्वेज सेलेक्ट करना क्यों ज़रूरी होता है। ये तो हिंदी लैंग्वेज, सपोज मुझे इंग्लिश में भी सबटाइटल ऐड करना है तो मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से आप ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अगर आप अपने वीडियो अपलोड करते टाइम वीडियो की लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेते हैं तो आप इस ऑटो ट्रांसलेट की फीचर्स का लाभ उठा सकते हैं। तो यहाँ से आपको फिर मैनुअली टाइप नहीं करना पड़ेगा, इंग्लिश सबटाइटल फाइल अपलोड भी नहीं करना पड़ेगा, आप डायरेक्ट ऑटो ट्रांसलेट पे क्लिक करके उस सबटाइटल को ट्रांसलेट कर सकते हैं। मैंने जो हिंदी में सबटाइटल ऐड किया था उसी को ये ऑटोमेटिकली ट्रांसलेट कर दिया है। तो याद रहे, आपको वीडियो अपलोड करते टाइम वीडियो की लैंग्वेज आपको सेलेक्ट कर लेना होता है। अगर आप सेलेक्ट कर लेंगे तो आप एक ही सबटाइटल को ट्रांसलेट करके अदर अदर लैंग्वेज में अपलोड कर सकते हैं।
तो देखा आपने सबटाइटल्स ऐड करना कितना सिंपल था। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। फ्रेंड्स, अगर अब तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे लाइक कर दें और हमारे चैनल पे अगर नए हैं और ऐसे ही वीडियोस रेगुलर देखते रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन इनेबल कर लें ताकि नेक्स्ट टाइम जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन चली जाए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।